नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका Success Classes में। देखो हम लोग चैप्टर 14 अध्ययन कर रहे थे अपना, जो क्या था आपका राजनीति और समाज। इसमें हमने देखो दो टॉपिक देख लिया था, नेशनलिज्म वाला और भारत में लोकतंत्र की बात। ठीक है, ये दो टॉपिक काफ़ी डिटेल से देखा था। आज हम देखो भारत में राजनीतिक दल देखेंगे और इस राजनीतिक दलों के सामाजिक आधार क्या है, सामाजिक आधार जो है उनका लोकतंत्र पर क्या प्रभाव पड़ रहा है वो हम देखेंगे। साथ ही भारतीय राजनीतिक दलों की जो वर्तमान चुनौतियाँ हैं क्या क्या है वो यहाँ पर हम लोग देखेंगे। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं आज का पहला टॉपिक। और जो भी सर मैम अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फटाफट देखो यहाँ पे सब्सक्राइब बटन होगा, चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल के साथ जुड़ जाए। तो देखो पहला टॉपिक क्या देखते हैं हम लोग, भारत में राजनीतिक दल। तो बताया जा रहा है कि भारत संसदीय प्रणाली पर आधारित एक प्रजातांत्रिक राज्य है। ठीक है, जहाँ पे देखो राजनीतिक दलों को संसदीय प्रणाली का मूल आधार माना जाता है। जो भारतीय संसदीय प्रणाली उसका मूल आधार क्या क्या है, राजनीतिक दल होना। यानी भारत में देखोगे तो बहुदलीय राजनीतिक दल यहाँ पाए जाते हैं, यानी यहाँ पे बहुत से राजनीतिक दल पाए जाते हैं। जबकि अब देखोगे अमेरिका, ब्रिटेन वगैरह में मुख्यतः दो ही दल जो कि प्रमुख रूप से राष्ट्रीय स्तर पर पाए जाते हैं। जबकि भारत में देखोगे तो बहुत सारे, लगभग अभी देखोगे आठ राष्ट्रीय पार्टियाँ हैं, यानी कि आठ जो कि दल राष्ट्रीय पार्टियाँ हैं जिनको राष्ट्र राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया गया है, ऐसे आठ पार्टियाँ अभी हैं वर्तमान समय में, राइट। तो देखो हम यहाँ पे कुछ विशेषताएं बताई जाती है आपके जो भारत में जो रा, राष्ट्रीय दल हैं, भारतीय दल हैं, उनके बारे में कुछ विशेषताएं बताई जाती हैं। <clears throat> तो बोला जा रहा है इसमें कि एक प्रभावी विरोधी दल का अभाव। पहली विशेषता ये बताई जा रही है कि जो देखो भारतीय समाज में हमेशा देखोगे तो एक जो विपक्ष जो होता है वो प्रभावी नहीं होता, चाहे वो फिर कांग्रेस का चार दशक का कार्यकाल रहा हो तो उसमें भी कांग्रेस के विपक्ष में कोई प्रभावी दल नहीं था। और वर्तमान सरकार देखो जो बीजेपी है इसके सामने भी विपक्ष में कोई स्ट्रांग जो कि सरकार देखने को नहीं मिली है, फिर स्ट्रांग कोई राजनीतिक दल वगैरह नहीं मिल रहा है। तो ये जो कि भारतीय समाज में देखोगे जो भारतीय राजनीतिक दल है उसकी विशेषता रही है हमेशा से। फिर साथ ही देखो यहाँ पे बोला जा रहा है जो ये एक तरह से जो ये जो है एक प्रभावी विपक्ष नहीं है, तो इससे क्या यहाँ बताया कि वह सरकार जिसके साम जिसके सामने कमज़ोर तथा विभाजित विपक्ष होती है उसकी तानाशाही प्रवृत्ति की ओर बढ़ने की संभावना अधिक होती है। यानी जहाँ पे देखो देखा जाता है जहाँ पे विपक्ष कमज़ोर होता है वहाँ पे देखो जो गवर्नमेंट होती है वो उसकी तानाशाही बढ़ने की स्थिति हमको देखने को मिलती रहती है। लेकिन बोला जा रहा है कि ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका के विपरीत भारत में अनेक दल हैं जिनके कारण संसद में शासक दल को प्रभावी विरोधी विरोध का सामना नहीं करना पड़ता है। यानी कि देखो अगर दो ही दल होते तो सभी सभी जो पूरे देश जो पूरा राष्ट्र है वो क्या होता है दो दल में बटा होता। तो क्या होता अगर कोई एक जो एक दल जो सत्ता में अगर वो कुछ गलत काम करते तो जो इसके विपक्ष में वो सारे एकजुट होकर जो कि इसका विरोध करते। लेकिन यहाँ पे देखो बहुत सारे दल है, ठीक है, तो क्या करते हैं कि जो एक दल जो कि आपकी सत्ता में है वो कुछ दल जो कि इसको सपोर्ट करते हैं, कुछ दल जो कि इसका विरोध करते हैं और कुछ दल जो कि इसका विरोध करते हैं पर खुलकर विरोध नहीं कर पाते। तो इससे देखो एक प्रभावी विरोध का जो विरोधी दल होना चाहिए लोकतंत्र, एक स्वस्थ लोकतंत्र के लिए क्या है एक प्रभावी विरोध पक्ष भी होना चाहिए। पर इस तरह की स्थिति भारत में देखने को नहीं मिलती जो कि लोकतंत्र को एक तरह से यहाँ बताया कि कमज़ोर कर रहा है। फिर साथ ही देखो बोला कि आप देखो लगभग चार दशक तक देखोगे तो भारत में कांग्रेस का राज था। अभी देखो फिलहाल दो दशक से जो कि बीजेपी की गवर्नमेंट यहाँ पे लगातार बनी हुई है। तो इस तरह की बात यहाँ पे बताई जा रही है। तो जो आपका जब कांग्रेस की लगातार सरकार थी तो वहाँ पे बोला जा रहा था तो विनर और कोठारी थे, इन्होंने बताया कि भारतीय दल व्यवस्था को एक दलीय प्रभुत्व वाली व्यवस्था बताया। यानी विनर कोठारी ने बोला जब लगातार चार दशक तक जब कांग्रेस की सरकार थी तो उस समय ऐसा लग रहा था जो भारतीय दल है वो बहु बहुदल न होके एक दलीय प्रभुत्व वाली भारतीय दल बन चुकी है। तो कोठारी और विनर का कोट आप कर सकते हो। साथ ही देखो यहाँ पे बोला है कि भारत में देखो भारतीय दल की एक व्यवस्था क्या थी कि भारत में बहुदलीय व्यवस्था, यहाँ पे बहुत सारे जो कि क्षेत्रीय जो कि दल हैं, आपके जातीय आधार पे दल है, धार्मिक आधार पे दल जो कि आपके दल वगैरह निर्मित होते रहते हैं, भाषा के आधार पे जो कि दल वगैरह निर्मित होते हैं। तो यानी कि यहाँ पे बहुत सारे जो कि दल लगभग आज देखो वर्तमान समय में तो आठ जो कि राष्ट्रीय दल आपके सामने यहाँ पे भारत में उपस्थित है। तो इस तरह की बात की जा रही है। फिर साथ ही देखो कहा जाता है विशेषता में सांप्रदायिक दल, तो बोला जाता है कि भारतीय दल व्यवस्था एक अन्य का एक अन्य लक्षण क्या है, सांप्रदायिक दलों का विद्यमानता। कुछ दलों का गठन जातीय आधार पर किया गया है। इस इनसे देखो सांप्रदायिकता, प्रादेशिकता, जातिवाद, भाषावाद जैसी कुरीतियों में वृद्धि हुई है, जो प्रजातंत्र व्यवस्था के लिए एक अस्वस्थ प्रवृत्ति है। यानी जो आपका सांप्रदायिक दल है वो आपका जो लोकतंत्र है उसको कमजोर करने की कोशिश कर रहा है। कैसे? सांप्रदायिकता, प्रादेशिकता, जातिवाद और भाषावाद जैसी कुरीतियों को बढ़ावा देकर। फिर देखो बोला जा रहा है कि मिलीजुली सरकार की असफलता। भारत में देखो ये देखा गया जब भी मिलीजुली सरकार बनी होती है यानी गठबंधन से सरकार बनती है तो वो सरकार जो कि ज़्यादा सक्सेस नहीं हो पाती। क्यों नहीं सक्सेस हो पाती? देखो यहाँ बोला बोला जा रहा है कि जो आपका मिलीजुली सरकार होती है वह जनता एवं देश के लिए कुछ रचनात्मक कार्य करने की अपेक्षा आपसी हितों के लिए एक दूसरे से लड़ते रहते हैं तथा अपने अपने घटक को मजबूत करने करने एवं अपने प्रभाव केंद्र स्थापित करने का प्रयास करते हैं। यानी देखो जब बहुदल के लोग जो कि गठबंधन सरकार बनेगी, मान लो चार दलों से मिलकर एक सरकार बनी है, तो ये क्या होगा, चारों दलों को जो कि संतुष्ट करने की कोशिश करते रहेंगे। जो गवर्नमेंट होगी वो जो कि चारों दलों को संतुष्ट करने की कोशिश करेगी, सबको खुश रखने का प्रयास करेगी। तो इसी चक्कर में इनका कार्यकाल चला जाता है और बेहतर विकास जो देश के राष्ट्र के बारे में सोचना चाहिए, राष्ट्र के विकास से संबंधित काम करना चाहिए, वो बाधित होता रहता है समय समय पर। तो इसलिए विकास कार्य काफ़ी बाधित होता है। ये एक तरह से बताया जा रहा है कि आपका लोकतंत्र को कमज़ोर ही करता है। फिर देखो भारतीय राजनीति में एक महत्वपूर्ण विशेषता तो क्या थी, राजनीतिक दल बदल। पहले जब आपका दल बदल विरोधी कानून नहीं आया था तो उसके पहले क्या होता था, कोई भी एमपी चाहे एमएलए, राइट, वो जो कि किसी भी पार्टी में जहाँ उसको जो कि लाभ समझ में आता था, जैसे कोई पार्टी बोल दे कि आप हमारे साथ आ जाइए, हम आपको मंत्री पद वगैरह देंगे, आपके साथ जितने एमपी एमएलए हैं उनको लेकर आइए, हम आपको मंत्री पद देंगे। तो ये क्या होते थे, जो सत्ता में सरकार होती थी उनसे हट कर जो कि दूसरे जो आपका विपक्ष में होता था उनमें चली जाती थी, या विपक्ष से उठ के जो कि सत्ता वाले सरकार में चली जाती थी। तो इससे क्या होता है, जो राजनीतिक दल थी उसमें अस्थिरता उत्पन्न होने लगी, राजनीतिक दल के जो कि अस्थिर होने लगे, जिससे देखो जो आपका लोकतंत्र है वो कमज़ोर होने लगा। क्यों? क्योंकि देखो बार बार जो कि लोग जो कि इधर से उधर निकल रहे हैं, एक पार्टी दूसरी पार्टी में जा रहे हैं, चाहे वो पैसे के लालच में हो, सत्ता के लालच में, चाहे जिस लालच की वजह से हो, तो इस वजह से कि जो आपका लोकतंत्र की प्रक्रिया है ना वो बाधित होती है। यानी जो विकास कार्य होना चाहिए उस पर जो कि लोगों का ध्यान नहीं होता है। आप न्यूज़ में देखोगे तो बड़ी बड़ी खबरें हेडलाइन वगैरह ये आएंगी कि ये ये फला आदमी जो कि इस पार्टी में ज्वाइन हो गया, ये फला आदमी उस पार्टी में चला गया। तो इस तरह की जो कि आपको न्यूज़ वगैरह देखने को मिली, जबकि न्यूज़ किस पे होना चाहिए था, बेरोजगारी पे होना चाहिए था, भूखमरी पे होना चाहिए था, जो मतलब सामाजिक मुद्दे हैं उन पे होना चाहिए था, उन पे डिपेंड ना हो कि इन सब चीज़ों पे चला जाता है, तो हमारा एक तरह से लोकतंत्र ही कमज़ोर होता है इसकी वजह से। फिर देखो साथ ही बोला जा रहा है राजनीतिक जो दल हमारे हैं, भारतीय समाज, भारतीय राजनीतिक दल है, वो उनकी प्रकृति कैसी परिवर्तनशील रही है। वही जैसे कि वो अपने दल दल में से कुछ लोग निकल जाते हैं, चले जाते हैं, तो जो राजनीतिक दल है वो भी अपनी जो देखो जो घोषणा करते हैं, जो पॉलिसी की घोषणा करते हैं, उसे भी समय समय पर परिवर्तित करते रहते हैं, जो कि आपको देखोगे डेमोक्रेसी के लिए सही नहीं है। क्यों सही नहीं है? क्योंकि अगर देखो किसी राजनीतिक दल ने वादा कर लिया कि अगर हम चुनाव जीतेंगे तो ये हमारा घोषणा पत्र, हम ये ये काम करेंगे, अब पता चला उसने इलेक्शन जीत लिया, पर उसने जो जनता थी, पब्लिक थी, उसने तो इसी इसी वादे के आधार पर उनको वोट दिया था, पर ये इसको जो कि पूरा न करे और इसमें कुछ चेंज कर दे, तो फिर क्या होगा? तो इससे यानी जनता का विश्वास कमजोर होगा। जनता ने जो सोच के वोट दिया था, इस पार्टी को सत्ता में लाया था, वो इस पार्टी ने नहीं किया। तो ये एक तरह से लोकतंत्र को ही कमजोर करने की कोशिश दिखाई दे रही है यहाँ पे, ठीक है। फिर देखो बोला जाएगा भारतीय राजनीतिक दल में एक और इसकी विशेषता क्या है, क्षेत्रीय दलों की भरमार। आपको देखो बहुत सारे यहाँ पे क्षेत्रीय दल देखने को मिल जाएंगे भारतीय राजनीतिक दलों में, लगभग हजारों क्षेत्रीय दल यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। फिर देखो यहाँ पे आगे बताया जा रहा है आपका, इसी क्षेत्रीय दल वाले में एक टॉपिक बोला जा रहा है, बोला जा रहा है कि अनेक क्षेत्रीय दलों का विकास हुआ है इन इस जो कि क्षेत्र विशेष जो कि क्षेत्र विशेष की समस्याओं को लेकर मतदाताओं को प्रभावित करने का प्रयास करते हैं। क्षेत्रीय दलों की इस भरमार को भी राज, भारतीय राजनीति में एक स्वस्थ लक्षण नहीं माना जाता है। यानी जो आपके क्षेत्रीय दल की भरमार है भारतीय समाज में, ये ये देखोगे लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं, क्योंकि देखो हर लोग जो कि अलग अलग डिमांड करे, हर लोग जो कि अलग अलग तरह की चीज़ों को बात करे, कोई एक सहमति नहीं बन पाई, जिसके कारण देखो एक विकास जो मतलब एक दृढ़ निर्णय लेना होता है कभी कभी गवर्नमेंट को, तो वो दृढ़ निर्णय नहीं ले पाती गवर्नमेंट। इसी वजह से जो कि देश के हित में जो दृढ़ निर्णय लेना होता है वो नहीं ले पाती है ठीक से, क्योंकि सभी को उसको खुश रखना होता है इस तरह की चीज़ें। तो इस तरह से बोला कि जब क्षेत्रीय दलों की भरमार हो जाती है वो भी एक तरह से लोकतंत्र के लिए सही नहीं थी। ये हमने कुछ विशेषताएं पढ़ा आपका भारतीय राजनीतिक दल की क्या क्या विशेषता रही है। अब देखो यहाँ पे बोला जाए कि भारत में राजनीतिक दलों के सामाजिक आधार, सामाजिक आधार वही बोला जैसे जाति के आधार पर, धर्म के आधार पर, भाषा के आधार पर, क्षेत्र के आधार पर जो कि यहाँ पे राजनीतिक दल बनते बिगड़ते रहते हैं। तो जैसे बोला जाए कि देखो जाति के आधार पर जो कि यहाँ पे देखोगे राजनीतिक दल वगैरह बनते हैं, जैसे जाति के आधार पर मुख्य रूप से देखोगे तो 1960 के दशक से ये शुरू हुआ था और 1977 के बाद से तेज़ी से जो कि जाति के आधार पर जो कि आपके राजनीतिक दल वगैरह बनना शुरू हो गए। फिर इसी तरह धर्म के आधार पर देखोगे जब उन्नीस सौ छियासी में शाह बानो प्रकरण हुआ, बाबरी मस्जिद पर फैजा फैजाबाद न्यायालय का जो कि आदेश आया था, तो उसके बाद से देखो धर्म के आधार पर देखोगे तो काफ़ी तेज़ी से राजनीतिक दल बनना बिगड़ना शुरू हो गए। फिर उसी आधार पर बोला जाए आर्थिक आधार, यानी 1924 में जब कम्युनिस्ट पार्टी आई तब आर्थिक आधार पर भी जो कि राजनीतिक दल बनना शुरू हो गए।
और कुछ आपके सामाजिक आधार है, जैसे देखो आ, क्या है भाषाई आधार। विभिन्न राज्यों में कई क्षेत्रीय दलों के निर्माण में भाषाई आधार भी महत्वपूर्ण रहे। जैसे आप देख लो अकाली दल, द्रविड़ मुनेत्र कड़गम, ये जो आपके क्षेत्रीय दल है ये किसके आधार पर बने बनाए गए हैं, आपके भाषा के ही आधार पर बने हुए हैं। फिर देखो बोला जाए जो क्षेत्रीय आधार है, यानी क्षेत्रीय विकास के मुद्दे को लेकर, क्षेत्रीय समस्याओं को लेकर जो आपके क्षेत्रीय दल वगैरह बनते चले गए, तो उस आधार पर भी जो कि कई सारे क्षेत्रीय दल बन गए, जैसे झारखंड का मुक्ति मोर्चा, तेलंगाना का राष्ट्र समिति, तेलंगाना राष्ट्र समिति आदि, ये सभी क्या है क्षेत्रीय आधार पर जो कि क्षेत्रीय दल बनते चले गए। फिर देखो बोला जाए परंपरा और आधुनिकता, भारत में कुछ दलों का निर्माण भारतीय संस्कृति और परंपराओं को संरक्षित करने के मुद्दों पर हुआ है, जबकि कुछ दलों का निर्माण देखोगे तो आधुनिकता को पोषित करने वाले मुद्दों पर समकालीन परिस्थिति पर हुआ है। यानी कि भारत में कुछ पार्टियाँ ऐसी हैं जो भारतीय परंपरा संस्कृति को ही आधार बनाकर जो कि यानी उनके संरक्षण को लेकर जो कि बनी हुई है, जबकि कुछ ऐसी भारतीय पार्टियाँ हैं, क्षेत्रीय पार्टियाँ वगैरह या, या फिर राष्ट्रीय पार्टियाँ हैं जो कि जो भारतीय परंपरा है उसमें कुछ न कुछ जो कि नवीनता लाना चाहती है, आधुनिकता को का समावेश करना चाहती है। वो पूरी तरह से जो कि जो आपकी प्राचीन व्यवस्था उसको नहीं अपनाना चाहती, उसमें जो आज चेंजेस हो रहे हैं उसको उसके साथ उसको अपनाना चाहती है। तो ये दो आधार पर देखोगे परंपरा और आधुनिकता के आधार पर भी बाद में जो कि क्षेत्रीय दल या राजनीतिक दल का गठन वगैरह देखने को मिलता है। फिर देखो बोला जा रहा है उपरोक्त आधार पर देखोगे तो वर्तमान भारत में राजनीतिक दलों के ये सामाजिक आधार जो है वो देखो जातिवाद, क्षेत्रवाद, भाषावाद और संप्रदायवाद जैसी समस्याओं को भी उत्पन्न करने में सहायक रहे हैं और राष्ट्रीय विकास के मार्ग में अवरुद्ध रहे हैं। यानी ये जो आपके सामाजिक आधार है ये आपके एक तरह से देखो लोकतंत्र को कमजोर कमजोर कर रहे हैं। लेकिन ये यहीं पे समाप्त नहीं होता, इसका दूसरा पहलू भी है। तो दूसरा पक्ष ये तर्क देता है इसके पॉजिटिव साइड में कि ये आधार जो आपके जाति आधार या क्षेत्र आधार या भाषा आधार, भाषा के आधार पर ये जो आधार है एक लंबे समय से उपस्थित रहे हैं और जातियों, क्षेत्रों तथा इस, इसके संदर्भ में हुए असंतुलित विकास को दूर करने और जाति, धार्मिक तथा क्षेत्रीय हितों को सुनिश्चित कर, करके जो कि लोकतंत्र को मजबूत करने में भी सहायक है। यानी ये आधार देखो अगर हमारे क्षेत्र के आधार पर कहीं हुआ तो क्षेत्रीय जो समस्या है उसका समाधान होगा। अगर राजनीतिक दल बनी, अगर वो सत्ता में आती तो वो क्षेत्रीय समस्याओं का समाधान करती है क्योंकि वो उसने वादा वगैरह किया होता है। इसी तरह देखो जाति के आधार पर कोई अगर आपका राजनीतिक दल है तो वो क्या करे, उस जाति को उत्थान करेगा, उस जाति में जागरूकता लाएगा, उसको एकीकरण करेगा। तो एक तरह से क्या है, जाति की सहभागिता भी लोकतंत्र राजनीति में जो कि सुनिश्चित कर रहा है। तो इस तरह से देखोगे आपका, आपकी ये जो जातिवाद है ये भी एक तरह से लोकतंत्र को मजबूत भी कर रहा है। तो यानी इसके पॉजिटिव और निगेटिव दोनों पॉइंट यहाँ पे बताया जा रहा है जो आपके सामाजिक आधार है उसका मूल्यांकन के तौर पर, राइट। अब देखो यहाँ पे बोला जा रहा है कि भारत में राजनीतिक दलों के सामाजिक आधार का भारतीय लोकतंत्र पर क्या प्रभाव पड़ा, ये जो सामाजिक आधार है इसका क्या प्रभाव पड़ा। तो बोला जा रहा है यहाँ पे देखो जो आर्थिक आधार पर जो राजनीतिक दल गठित हुए हैं तो उसका देखो क्या प्रभाव पड़ा है। तो बोला जा रहा है कि आर्थिक आधार पर गठित राजनीतिक दलों ने लोकतंत्र को धनी वर्गों के हाथों की कठपुतली नहीं बनने दिया और गरीबों के हितों को लामबंद कर उनकी सत्ता में भागीदारी सुनिश्चित की। यानी कि जो आर्थिक आधार पर जो आपका जैसे कम्युनिस्ट पार्टी वगैरह दल वगैरह बन गए। तो ये क्या कि जो गवर्नमेंट वगैरह थी ना, उसको धनी वर्ग के हाथों तक ही सीमित नहीं रखा, बल्कि ये सरकार में जो गरीब वर्ग है या वंचित वर्ग है उसके भी जो कि सहभागिता को सुनिश्चित करता है। इस तरह से ये देखो समतामूलक जो समाज का उद्देश्य था भारतीय लोकतंत्र का, उसको सुनिश्चित करता है, राइट। लेकिन ये तो इसके सकारात्मक हमने देख लिया, इसके नकारात्मक पॉइंट भी है। आर्थिक आधार पर जो राजनीतिक दल गठित हुए हैं, जैसे बोला जाए कि इससे देखो वर्गीय द्वेष, द्वेष वगैरह, तनाव, संघर्ष, इस तरह की स्थिति जो कि बढ़ देखी देखी गई भारतीय समाज में। इससे देखो भारतीय राष्ट्रीय एकता और लोकतंत्र के समक्ष जो कि चुनौतियाँ भी पेश किया है। फिर देखो बोला जा रहा है कि राजनीतिक दलों में जातीय आधार पर जो जो कि राजनीतिक दलों का गठन हुआ जाति के आधार पर, जैसे बोला जाए बसपा, राजद और सपा। भारत जैसे जाति प्रधान देश में निम्न जातियों में राजनीतिक समाजीकरण एवं राजनीतिक जागरूकता पैदा करके उनको मतदान व्यवहार हेतु प्रेरित किया है। यानी जो आपका जातीय आधारित है उसका पॉजिटिव साइड बताया जा रहा है कि इसने देखो जो जातियाँ, विभिन्न जातियाँ हैं, उनका राजनीतिक समाजीकरण किया, उनको राजनीतिक रूप से एकीकरण किया है, उनमें राजनीतिक जागरूकता पैदा किया है और इस तरह से उनको देखो राजनीति में सहभागिता को सुनिश्चित करता है आपका ये जातीय आधारित राजनीतिक दल। इससे देखो क्या होगा, ये एक तरह से लोकतंत्र को मजबूती प्रदान करा, क्योंकि सत्ता में जो देखोगे विभिन्न जातियों का जो कि सहभागिता यहाँ पे देखने को मिल रही है, राइट। लेकिन यहाँ पे बोला जा रहा है कि परंपरागत सामाजिक और साथ ही देखो जो आपका परंपरागत जातीय आधार पर भेदभाव था, असमानता थे, उसको भी इसने जो कि कमजोर किया है और लोकतंत्र इस आधार पर देखोगे तो लोकतंत्र को जातिवाद, जातीय आधार पर जो दल है उसने मजबूत किया है। फिर देखो यहाँ पे बोला जा रहा है दूसरी और इसका पॉजिटिव पहलू हमने देख लिया, इसका निगेटिव पहलू भी है। जैसे जातियाँ जो है वो देखो जो विभिन्न जातियाँ विभिन्न समूहों में विभक्त है, यानी यानी कि हर जाति जो कि अपने जाति के हित को सबसे पहले रखती है और वो जो कि एक जाति दूसरे जाति से आज जो कि एक संगठित होना नहीं चाहती, एक दूसरे से एक तरह से द्वेष की भावना रख रहे हैं। यानी भारतीय समाज देखो जाति के आधार पर बढ़ती जा रही है, जो कि लोकतंत्र के लिए सही नहीं है। साथ ही जाति तनाव और जाति संघर्ष की स्थिति तो आप आए दिन देखते रहते हो और जातिवाद का प्रयोग काफ़ी ज़्यादा जो कि हो रहा है, जिसके कारण देख रहे हो तो जो योग्यता है वो जो कि राजनीति में हतोत्साहित हो रही है, ये भी देखो लोकतंत्र के लिए सही नहीं है। तो इस तरह से जाति आधार पर हमने उसका मूल्यांकन देखा। अब देखो धर्म के आधार पर जो राजनीतिक दल है उनका, उनके मूल्यांकन देखते हैं तो बोला जाए जैसे धर्म के आधार पर देखोगे तो मुस्लिम लीग है, जनसंघ है, ये सभी क्या है आपका धर्म के आधार पर राजनीतिक दल है, ठीक है। अब ये बताया जाए कि राजनीतिक दलों ने धर्म के आधार पर गठित राजनीतिक दलों ने सरकारी निर्णय प्रक्रिया को धार्मिक आधार पर संतुलन बनाए रखने हेतु विवश किया है, जिससे लोकतंत्र मजबूत है। यानी लोकतंत्र लोकतंत्र में जो धर्म का पहलू है ना उसको नहीं हटने दिया, उसको कमजोर नहीं होने दिया। ये जो धर्म के आधार पर आधार पर जो आपके राजनीतिक दल गठित हुए हैं, ठीक है, यानी जो आपका जो राजनीति में धर्म है उसको भी जोड़े रखा है, धर्म के जो नैतिक मूल्य है उनको भी बनाए रखा। इस आधार पर देखोगे तो लोकतंत्र मजबूत हो रहा है। लेकिन दूसरी ओर देखोगे तो ये जो धर्म है, इन धर्म का राजनीतिकरण होने से सांप्रदायिकता को बढ़ावा मिलता है और सीधे जिससे देखोगे जो धर्मनिरपेक्ष लोकतांत्रिक चरित्र है वो जो कि भारत का कमजोर हुआ है। फिर देखो साथ ही बोला जाए आपका नेक्स्ट पॉइंट क्या था, क्षेत्रीय या भाषाई आधार पर जो राजनीतिक दल गठित होते हैं, जैसे बोला जाए अकाली दल, द्रविड़ मुन्नेत्र कड़गम, झारखंड में मुक्ति मोर्चा, मिजो नेशनल फ्रंट, सिक्किम लोकतांत्रिक मोर्चा आदि। ये सब देखो जो राजनीतिक दल हैं।
इसने देखो भारत के विभिन्न क्षेत्रीय एवं भाषाई समूहों में सत्ता का विकेंद्रीकृत करके लोक नीतियों में लोक नीतियों में उनके हितों को शामिल करके संतुलित विकास को संभव बनाया है। यानी क्षेत्रीय विकास को जो कि महत्व मिला है और भाषाई जो भाषाई आधार पर जो भाष विभिन्न भाषा वर्ग के लोग हैं उनको भी महत्व मिला है, यानी उनके भाषा का संरक्षण भी सुनिश्चित हो सका है और क्षेत्रों का विकास भी इससे सुनिश्चित हो सका है, जिससे देखो एक संतुलित विकास हमको देखने को मिल रहा है लोकतंत्र में। ये जो कि इसका पॉजिटिव साइड बताया जा रहा है, परंतु इसका एक दूसरा पहलू भी है निगेटिव साइड। इसने देखो क्षेत्रीयता और भाषाई समूहों में भारत को विभाजित कर दिया है, जिससे देखो भाषावाद और क्षेत्रवाद जैसी समस्याएँ बढ़ गई, जो कि भारतीय एकता और अखंडता के लिए काफ़ी बड़ी समस्या आज हमको देखने को मिल रही है। फिर जैसे वो देखो नागालैंड में नागालिम की मांग एक अलग जो कि नागालिम कंट्री की मांग की जा रही है। तो इस तरह की जो कि क्षेत्रीय क्षेत्रवाद जो कि भारतीय एकता अखंडता को चुनौती दे रही है। तो इस तरह से यहाँ पे पूरा बात की जा रही है कि किस तरह से ये जो सामाजिक आधार थे उनको हमने पॉजिटिव साइड भी देखा और निगेटिव साइड भी देखा। अब यहाँ पे मूल्यांकन में वही सब बातें की जा रही हैं कि ये एक तरह से सकारात्मक भी है, नकारात्मक है, और नकारात्मक पहलुओं को हमको दूर करके इसको और अच्छे से देखना चाहिए। तो यहाँ पे यही आपका आ, नहीं एक और टॉपिक है आपका क्या, भारतीय राजनीतिक दलों की सम, समकालीन चुनौतियाँ। यानी वर्तमान वर्तमान समय में देखोगे तो भारतीय राजनीतिक दल में क्या क्या चुनौतियाँ हैं वो हम यहाँ पे देखने की कोशिश करेंगे। तो पहला पॉइंट क्या आ रहा है, राजनीतिक दलों के भीतर कमजोर आंतरिक लोक आंतरिक लोकतंत्र, यानी कि जो राजनीतिक दल है उनके भीतर यानी जो पार्टी जितने मेंबर वगैरह हैं उनमें देखो लोकतंत्र नहीं देखने को मिलता है। कैसे, जैसे आप देख लो व्हिप जारी कर लिया जाता है। मान लो अगर कोई पार्टी है, क्या किसी किसी के कोई ऐसा कोई टॉपिक आ गया जिस पे वोटिंग करना है, तो पार्टी क्या करती है, व्हिप जारी कर देती है। भले उस पार्टी का कोई सदस्य उस उस वोटिंग से सहमत ना हो, वो उसके विरोध में वोट करता है या उसके विरोध में मत रखता है, फिर भी उसको विवश होकर जो पार्टी व्हिप अगर व्हिप जारी हो गया तो उसको वोट उसके पक्ष में ही करना होगा। यानी कि आंतरिक लोकतंत्र की हमें यहाँ पे कमी देखने को मिलती है, ये चुनौती सबसे बड़ी देखने को मिलती है। साथ ही देखो दलों में परिवारवाद और वंशवाद का प्रभाव काफ़ी देखने को मिलता है। इससे देखो जो युवा वर्ग है या फिर जो नए लोग हैं उनको देखो जो कि अवसर नहीं मिल पाता है, राइट। तो इस तरह की चुनौतियाँ भी देखने को मिल रही है। साथ ही देखो यहाँ पे बोला जा रहा है राजनीतिक दलों में धन के बढ़ते महत्व ने आर्थिक रूप से कमजोर व्यक्तियों की भागीदारी को सीमित कर दिया है। आज आज देखो चुनाव में कितने ज़्यादा पैसे खर्च होते हैं, लाखों रुपए जो कि खर्च हो जाते हैं, जिससे आम आदमी जो कि इस तरह के चुनाव में भागीदारी नहीं कर पाता, उसकी भागीदारी सीमित हो जाती है। तो फिर साथ ही देखो एक और पॉइंट बोला बोला जा रहा है आपका, राजनीतिक दलों में अपराधीकरण की प्रवृत्ति काफ़ी तेज़ी से बढ़ी है। देखो अभी वर्तमान समय में देखो forty percent forty two percent ऐसे M L A sorry M P संसद में है, राज्यसभा लोकसभा दोनों को मिला के, जो कि आपका किसी न किसी क्रिमिनल केस से संबंधित है या उनमें जो कि किसी भी किसी न किसी क्रिमिनल केस का आरोप लगा हुआ है। तो इस तरह से देखो राजनीतिक दलों का अपराधीकरण यानी जो बाहुबल लोग हैं वो जो कि राजनीति में का, काफ़ी ज़्यादा जो कि आजकल देखने को मिल रहे हैं। ये आपका राजनीतिक दलों का वर्तमान समस्या में चुनौती में सबसे बड़ी चुनौती भी देखने को मिलती है। साथ ही देखो कहा जाए पार्टियों के बीच विकल्पहीनता की स्थिति, अर्थात विभिन्न पार्टियों की नीतियों एवं कार्यक्रमों में घटते अंतर ने मतदाता को इन दलों के संदर्भ में भ्रमित कर दिया। यानी जो विभिन्न पार्टियाँ वगैरह है वो जो अपनी पॉलिसी वगैरह बनाती है और जो कार्यक्रम की बात करते हैं, वो देखो केवल कागज़ स्तर पर रहता है या ज़मीनी स्तर पर केवल कहते हैं ना शिलान्यास कर दिया फिर उसका वो काम ऐसे अटका पड़ा हुआ है सालों से, बस शिलान्यास हो जाता है लेकिन वो काम होता नहीं पाता है। तो इस तरह की जो उनकी जो नीतियाँ होती हैं, यानी बड़े बड़े बातें और जो काम उनके द्वारा जो किए गए काम है उसमें देखो काफ़ी जो कि जो वोटर वगैरह है उनमें काफ़ी भ्रमित देखने को मिलता है। यानी यानी कि अच्छी पार्टी के विकल्प के अभाव में जो कि जो पार्टी अभी मजबूत दिखती है हम उसी को वोट करना शुरू कर देते हैं। तो इस तरह की स्थिति भी जो कि भारतीय पार्टी के लिए, जो भारतीय राजनीतिक दल है उनके लिए चुनाव की उसमें जो कि चुनौती के रूप में हमको देखने को मिल रहा है। अब देखो यहाँ पे कहा जा रहा है कुछ उपाय भी किए गए हैं, जैसे इन सब जो समस्या है उनको निपटने के लिए, जैसे दल बदल विधेयक कानून लाया गया ताकि लोग जो कि एक दल से दूसरे दल में ना जा पाए और जो राजनीतिक दल में स्थिरता एक होनी चाहिए वो हमको देखने को मिल सके। साथ ही देखो यहाँ पे बोला जा रहा है नेताओं की संपत्ति का ब्यौरा भी प्रस्तुत करने का बाध्यता भी दे दी गई है ताकि जो भ्रष्टाचार है उस पर रोक लग रो, रोक लग सके। और राजनीतिक दलों को देखो जो चुनाव संहिता होता है उसका पालन करना होता है, साथ ही आयकर रिटर्न भरना भी जरूरी कर दिया गया है। तो इससे देखो इस तरह का कुछ प्रावधान करके जो कि राजनीतिक दलों पे जो कि चेक एंड बैलेंस का काम किया जा रहा है। लेकिन बोला जाए कि इस तरह के कानून बहुत प्रभावी नहीं है, आज भी राजनीतिक दलों में आंतरिक लोकतंत्र पूरी तरह से कायम नहीं हो पाया है। अब देखो इस पर कुछ सुझाव देने की बात की जा रही है जो कि काफ़ी अच्छे पॉइंट है कि आप क्या क्या कर सकते हो इस जो राजनीतिक दल में जो कि समस्या वगैरह है उससे निपट निपटने के लिए। तो बोला जा रहा है कि राजनीतिक दलों में आंतरिक लोकतंत्र की स्थापना के लिए कानून का निर्माण किया जाना चाहिए, यानी जैसे वो व्हिप अगर जारी हो जाता है तो वहाँ पर अनिवार्य वोटिंग करना होता है पक्ष में, तो ये जो कि इस पर जो कि कुछ कानून बनना चाहिए कि ऐसा प्रावधान ना हो जिसको जहाँ वो मन करे वो वहाँ पर वोट कर सकता है, ठीक है। फिर देखो बोला जाए चुनाव का खर्च सरकार द्वारा वहन करना चाहिए और इसकी एक निश्चित सीमा भी बनाई जाए ताकि देखो हर कोई के लिए जो कि चुनाव लड़ना संभव हो पाए। ऐसा ना हो कि चुनाव केवल अमीरों का खेल हो जाए, गरीबों के लिए चुनाव लड़ना एक बहुत ही मुश्किल बात हो जाए। इसके लिए बोला जा रहा है कि जो चुनावी खर्च होता है वो उसको कौन वहन करे, सरकार द्वारा वहन किया जाना चाहिए। फिर साथ ही देखो बोला कि राजनीतिक अपराधीकरण को रोकने के लिए कठोर कानून बनाया जाए, साथ ही फास्ट ट्रैक कोर्ट की भी स्थापना की जाए। देखो फास्ट ट्रैक कोर्ट होगा तो ये क्या करेगा, एक साल के भीतर जो कि ऐसे जो M P M L A वगैरह होंगे या फिर ऐसे उम्मीदवार होंगे जो जिन पे जो क्रिमिनल केस वगैरह है, अगर एक साल के भीतर उनके केसों का निपटान होता है तब तो वो देखो अगर वो केस के निपटान होने के बाद अगर वो बरी हो जाते हैं, मतलब उनके वो मतलब कि उनके आरोप जो कि सिद्ध नहीं होते तब तो वो चुनाव लड़ सकते हैं। लेकिन एक साल से ज़्यादा ऊपर हो गया लेकिन उनके आरोप अभी सिद्ध नहीं हो पाए, लेकिन अभी भी वो जो कि उन पर ट्रायल वगैरह चल रहे हैं, तो ऐसे लोगों को देखो इलेक्शन लड़ने से वंचित कर देना चाहिए। तो इस तरह का कुछ उपाय राजनीतिक अपराधीकरण को कम करने के लिए किया जा सकता है। फिर साथ ही देखो कहा जा रहा है प्रत्येक राजनीतिक दल के द्वारा महिलाओं को एक निश्चित अनुपात में टिकट देना चाहिए, यानी कि महिलाओं की भी राजनीति में भागीदारी होनी चाहिए। जैसे वन थर्ड टिकट तो कम से कम देना ही चाहिए। इस तरह जैसे तैंतीस परसेंट आरक्षण की बात चलती है लोकसभा में महिलाओं की, वो हमको देखने को नहीं मिलता। फिर साथ ही देखो बोला जाए कि राजनीतिक दलों पर जनता के अंकुश को मजबूत बनाने का प्रयास किया जाना चाहिए।
यानी राजनीतिक दल पे जो कि जनता की पकड़ काफ़ी अच्छी होनी चाहिए और जनता जो कि उस पर दबाव बना सके, इस तरह का प्रावधान करना चाहिए। इसके लिए देखो जो आपका वापस बुलाने यानी, यानी आपका डायरेक्ट डेमोक्रेसी का जो पार्ट है क्या, रिकॉल। कि अगर कोई गवर्नमेंट उनको अच्छी नहीं लग रही है, उनकी पॉलिसी वगैरह अच्छी नहीं लग रही है, लोगों को लगा कि ये तानाशाही टाइप का चीज़ है, तो लोग जो कि रिकॉल यानी कि लोग जनता जो कि वोटिंग करेंगे और बहुमत अगर जनता फिफ्टी परसेंट से प्लस वोट आता है तो ऐसे लोगों का जो सरकार में है उनकी सरकार गिर जाएगी, वो उनके जो मंत्रालय मंत्रालय वगैरह वो सब जो कि ख़त्म हो जाएंगे, उनको जो कि उनके पद से बर्खास्त कर दिया जाएगा। यानी आप डायरेक्ट रिकॉल की व्यवस्था भी कर सकते हैं। साथ ही इस तरह से देखो राजनीतिक दल पर जो जनता का नियंत्रण देखने को मिलेगा। साथ ही बोला जाए कि सुधार की इच्छा करने वाले जो लोग हैं, जो लोग चाहते हैं कि राजनीति में सुधार होना चाहिए, तो उन्हें स्वयं राजनीतिक दलों में शामिल होकर इसमें जो कि सक्रिय प्रयास करना चाहिए। तो इस तरह की कुछ वे फॉरवर्ड आपको यहाँ पे बताई जा रही है कि किस तरह से आप जो कि राजनीतिक दल की समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। काफ़ी अच्छे काफ़ी अच्छे यहाँ पे पॉइंट बताए गए हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है, भारत में दबाव समूह, इसको हम कल देखेंगे। आज के लिए इतना ही। और जो भी सर मैम मैम अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से सब्सक्राइब करके चैनल को चैनल के साथ जुड़िए। धन्यवाद दोस्तों।